Dear student, we have to discuss about education for sustainable development और उसके अंदर अंदर जो हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है इंटीग्रेटेड करिकुलम। हमने इंटीग्रेटेड करिकुलम की थोड़ी बात की और उसके अंदर जो हमने आपको आइडिया दिया था और वो ये था, थ्योरी प्रैक्टिस गैप को मिनिमम करना है। अब सवाल ये है कि what is the gap? Gap ये है कि मैंने जो अपने स्कूल के अंदर, अपने सेंटर के अंदर जो मैंने फंडामेंटल वैल्यूज़ लर्न की हैं, मैंने सोसाइटी के अंदर उसको एक्सपीरियंस भी करना है। आप देखें दो चीज़ें आ गई। पहले नंबर पे कि मैंने वैल्यूज़ जो है उनको लर्न कर लिया। दूसरे नंबर पे अब मैंने लर्न करने के बाद मैंने जब इम्प्लीमेंट करना है अपनी लाइफ के अंदर तो I have to respect for the others. अब आम तौर पे जैसे आप हम अपनी सोसाइटी की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि जब मैं कुछ सीख जाता हूँ तो मेरे अंदर एक अजीब सी बिहेवियरल चेंज आ जाती है। और वो बिहेवियरल चेंज क्या आती है कि जहाँ मैं इम्प्लीमेंट करने जा रहा हूँ वहाँ पे या तो मुझे सुपीरियर होने का कम कॉम्प्लेक्स शुरू हो जाता है या इन्फीरियर होने का कॉम्प्लेक्स शुरू हो जाता है। या तो मैं ये समझना शुरू करता हूँ कि ये बहुत बुरा आदमी है, या मैं ये समझना चाहता हूँ कि यार मैं ये काम नहीं करना चाहता, ये क्यों मुझे मजबूर करता है। अब देखें ये एक गैप है जो हमारे पास प्रेजेंट जनरेशन है और जो फ्यूचर जनरेशन तैयार हो रही है, इनके दरमियान ये जनरेशन गैप है। इस जनरेशन गैप के अंदर जो डाइवर्सिटी है, और वो डाइवर्सिटी क्या है, वो है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। और वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन क्या है, वो है because of the value system कि मैंने एक सोच लिया और मुझे ये अंदाज़ा हो गया और मुझे ये पता चल गया कि this is good and this is bad. मैंने उसको प्रैक्टिस भी करना शुरू कर दिया। प्रैक्टिस करने के बाद मेरी हैबिट भी बन गई। तो अब ये जो गैप आ गया, और गैप ये आया कि जब मैं उसको प्रैक्टिस करने लगा तो जो हमारे पास फ्यूचर जनरेशन, यानी यूँ समझिए जो यंग है, और जो प्रेजेंट जनरेशन जो इस वक्त समझ लें कि हमारे बड़े बुज़ुर्ग कह लें वो हैं, उनके दरमियान जो है हमारे डिफरेंसेस शुरू हो गए।
अब हमें बच्चों को ये समझाने की ज़रूरत है कि वो अंडरस्टैंड करें और अंडरस्टैंड करने के बाद चीज़ों को लिंक करें एक नेचुरल और सोशल एनवायरनमेंट के साथ। एक वो एनवायरनमेंट है जो मैं सोच के चल रहा हूँ और मैं चल रहा हूँ कि ये सस्टेनेबल सोसाइटी का मेंबर है। एक वो एनवायरनमेंट है जो एग्जिस्ट कर रहा है। अब यहाँ पे जो इसकी डाइवर्सिटी है, इस डाइवर्सिटी को हमने एक रिस्पेक्ट के अंदाज में उसको लेके चलना है। और जो हमारे यंग लर्नर हैं उनको ये समझाने की ज़रूरत है थ्रू इंटीग्रेटेड करिकुलम कि वो अंडरस्टैंड करें कि ये जो एक आइडियाज़ का, सोच का, स्किल्स का ये जो फ़र्क आ रहा है, इस फ़र्क को हमने एड्रेस कैसे करना है। देखें, अगरचे ये क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड है for the young children to understand, लेकिन ये एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है। जब तक आप इसको इंटीग्रेट नहीं करेंगे, आप अपना करिकुलम का हिस्सा नहीं बनाएंगे और करिकुलम के कंटेंट के अंदर जो है ना आप उसकी रिफ्लेक्शन नहीं देंगे, उनको करंट नीड्स भी बताएंगे, करंट इंटरेस्ट भी बताएंगे, एक्सपीरियंस भी बताएंगे और उनकी पोटेंशियल एबिलिटी को भी चेक करेंगे। उसके साथ साथ हम एक कम्बिनेशन लेके चलेंगे respect for the cultural diversity. देखें, हम इसको कल्चर का नाम इसलिए दे रहे हैं कि ये हमारे पास दो कल्चर आ गए हैं, क्योंकि जब हम कल्चर की बात करते हैं तो कल्चर का एक फैक्टर जो है वो हमारा वैल्यू सिस्टम भी है। एक वैल्यू सिस्टम वो है जो अब डेवलप हो रहा है, परवान चढ़ रहा है और वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की रोशनी में चढ़ रहा है। एक वो है जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है। हमारा इंटीग्रेटेड करिकुलम का रोल क्या है? उनके दरमियान ब्रिजिंग करना और हमारे जो यंग लर्नर हैं उनको इस कल्चरल डाइवर्सिटी के अंदर रहने को सिखाना कि यहाँ पे उन्होंने रिस्पेक्ट के साथ कैसे रहना है और दूसरों की रिस्पेक्ट कैसे करनी है और अपने वैल्यू सिस्टम को जो है ना उन्होंने छोड़ना नहीं है। क्योंकि आज की जो वैल्यू सिस्टम है इसकी जो सस्टेनेबिलिटी होगी वो 10, 15, 20 साल के बाद जो है वो सस्टेनेबल सोसाइटी में कन्वर्ट हो जाएगी।